साईं की बात। बच्चे, कोशिश करने से मेरे बच्चे जीत होती ही होती है मेरे बच्चे। तुम जिस तरह से कोशिश कर रहे हो ना, करते रहो मेरे बच्चे, तुम कभी हार नहीं सकते। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, असफल हुए हो तुम एक दो बारी, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं ना कि तुम अपनी कोशिशें करना बंद कर दो। नहीं मेरे बच्चे, अंत में जाकर जीत तुम्हारी ही होने वाली है मेरे बच्चे। ये मैंने सुनिश्चित कर दिया है और तुम भी अपने मन में ठान लो अब कि तुम्हें कोशिश करने से पीछे नहीं हटना, कोशिश करती रहनी है और तुम्हारा साईं है तुम्हें जिताएगा मेरे बच्चे। तुम जीत कर ही उस मैदान से आओगे मेरे बच्चे और उस दिन मुझे तुम पर गर्व होगा, तुम्हें भी अपने साईं पर गर्व होगा मेरे बच्चे, बहुत गर्व होगा। और सुनो, हाल ही में कुछ मेरे बच्चे हैं जो शिरडी आए थे और शिरडी से मेरा चित्र लेकर गए थे गए थे ना मेरे बच्चे, तो उस चित्र को उन बच्चों को देना जिन्हें उनकी ज़रूरत है। और वो बच्चा मैं तुम्हारे सामने लाकर खड़ा कर दूंगा मेरे बच्चे, उसे मेरी तस्वीर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि मैं भी मेरे बच्चे तुम्हारे माध्यम से उसके पास जाऊंगा मेरे बच्चे, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे माध्यम से। वो माध्यम मैंने तुम्हें बनाया है मेरे बच्चे। मैं जानता हूँ कि तुम हमेशा नेक काम करते हो, तुम्हें बहुत अच्छा लगता है दूसरों के चेहरे पर खुशी लाना। बस यही तो मेरे बच्चे तुम्हारे साईं की सेवा है। सिर्फ अन्नदान करना ही कुछ नहीं होता मेरे बच्चे। जब अन्नदान भी करो तो इतने सच्चे भाव से करो, इतने मन से करो कि खाने वाले की आत्मा तृप्त हो जाए मेरे बच्चे। ऐसी सेवा करो, मुझे वही सेवा चाहिए मेरे बच्चे, और जो तुम हमेशा करते हो, हमेशा। और सुनो मेरे बच्चे, तुम्हारा साईं तुम्हारा रक्षक है मेरे बच्चे, तुम्हारा बाबा तुम्हारा रक्षक है। तुम बिल्कुल चिंता मत करना, ना ही कभी किसी भाग्य में जाना और ना किस्मत के बारे में सोचना कि तुम्हारे साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ, या तुमने कोई गलत फैसला ले लिया। नहीं मेरे बच्चे, जो होता है वो तुम्हारे साईं की मर्जी से होता है मेरे बच्चे। हो सकता है कि कुछ चीज़ें तुम्हारे हिसाब से नहीं चल रही, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो तुम्हारे लिए ख़राब है मेरे बच्चे। अभी तुम्हें समझ में नहीं आएगा, कुछ भी नहीं आएगा। अभी सिर्फ और सिर्फ तुम्हें मुझ पर गुस्सा आ रहा है, लेकिन मेरी बात सुनो मेरे बच्चे, आगे चलकर तुम्हारे भविष्य के लिए जो अच्छा है वो मैंने किया मेरे बच्चे, और आगे चलकर तुम्हें पता भी चल जाएगा, चल जाएगा मेरे बच्चे कि तुम्हारा साईं उस वक्त ठीक था या गलत था मेरे बच्चे। तुम खुद निर्णय लेना, तुम खुद ही मुझे आकर बोलोगे कि हाँ साईं आप ठीक थे। और सुनो, जो तुम्हारे बाग में बहुत प्यारे प्यारे फूल हैं ना, उनकी माला बनाना मेरे बच्चे, उनकी माला बनाना 108 की मेरे बच्चे, और 108 बार एक एक फूल पिरोते समय मेरा नाम जाप करना, फिर देखना मेरे बच्चे, और उसे 108 की माला बनाकर मेरे गले में डाल देना मेरे बच्चे। मैं इंतज़ार करूँगा, और जब भी जाप करोगे ना तो अपने साईं के लिए करना मेरे बच्चे। कभी-कभी अपने साईं के लिए भी पूजा कर लिया करो, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
और कुछ मेरे बच्चे ज़िद पे अड़ गए हैं। कुछ चीज़ों के लिए वो चाहते हैं कि मैं उनकी ज़िद पूरा करूँ और उन्होंने अपना प्रिय भोजन भी त्याग रखा है। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, लेकिन तुम भी सुन लो मेरे बच्चे, बहुत जल्द ना, बहुत जल्द, कुछ ही दिनों के अंदर ही अंदर मेरे बच्चे, तुम और मैं, हम दोनों साथ में मिलकर तुम्हारा प्रिय भोजन खाएँगे मेरे बच्चे, बहुत जल्द खाएँगे। जो तुम्हारी ज़िद है ना, जो तुम्हारी इच्छा है, चलो ठीक है, मैं उसे पूरी करता हूँ मेरे बच्चे। आशीर्वाद दिया तुम्हें आज, कुछ ही दिनों के अंदर वो पूरा हो जाएगा। और सुनो मेरे बच्चे, कुछ मेरे बच्चों को घर की मरम्मत करवानी है, कुछ काम अधूरा था वो पूरा करवाना है, तो तुम जल्दी से जल्द करवा लोगे मेरे बच्चे। मैं जानता हूँ कि तुम जल्द से जल्द करवाओगे। बहुत सारे लोग अड़चन आ रहे हैं इस बीच में, तुम्हारे घर के ही लोग, लेकिन उन अड़चनों को भी मैं दूर कर दूंगा मेरे बच्चे, और तुम अपना काम अच्छे से करवा पाओगे मेरे बच्चे, बहुत अच्छे से करवा पाओगे। और सुनो मेरे बच्चे, कुछ मेरे बच्चे तीर्थ स्थलों पे जा रहे हैं आजकल, तो जाओ मेरे बच्चे जाओ, वहाँ से बुलावा आता है तभी तो तुम जा सकते हो ना। जो बुलाता है तभी तुम जाते हो मेरे बच्चे, तभी तुम घर से निकल पाते हो। हर कोई नहीं जाता मेरे बच्चे। अगर तुम ईश्वर के दरबार में जा रहे हो ना, तीर्थ यात्रा पर जा रहे हो, इसका मतलब है कि तुम बहुत खुशनसीब हो, तुम्हारे शुभ कर्म शुरू हो चुके हैं, तुम ईश्वर से जुड़ने लगे हो और ईश्वर तुम्हें बुला रहा है मेरे बच्चे। तो जाया करो, मना कभी मत किया करो मेरे बच्चे। ऐसे मौके बार बार बिल्कुल नहीं आते। अगर ईश्वर बुलाता है ना तो जाना चाहिए मेरे बच्चे, ज़रूर जाना चाहिए। और सुनो, कुछ मेरे बच्चों को आहट सुनाई दी थी, सुनाई दी थी ना मेरे बच्चे, वो आहट तुम्हारे साईं की थी मेरे बच्चे। मैं ही तो था तुम्हारे पास जो तुम डर गए थे मेरे बच्चे। डरा मत करो मेरे बच्चे, तुम्हारे आसपास कोई भी नहीं आ सकता, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे साईं के बिना मेरे बच्चे। तुम्हारी साईं है ना, तुम्हारी साईं माँ, तो चिंता मत किया करो, तुम्हारे आसपास कोई नहीं आ सकता। जब मैं तुम्हारे पास हूँ ना तो चिंता मत करो। और सुनो मेरे बच्चे, कुछ अपने बच्चों से कहना चाहता हूँ कि तुम्हारे चेहरे पर मुस्कुराहट है ना, वो मुझे बहुत खूबसूरत लगती है, बहुत प्यारी लगती है। जब तुम हंसते हो ना, बहुत प्यारे लगते हो। मैं तो बस तुम्हारी खुशी, तुम्हारा प्यार चाहता हूँ मेरे बच्चे। मैं चाहता हूँ कि ज़िंदगी भर तुम ऐसे ही मुस्कुराते रहो मेरे बच्चे, ऐसे ही मुस्कुराओ हमेशा। और कुछ मेरे बच्चों को लगता है कि मैं उन्हें जानबूझकर कष्ट दे रहा हूँ, उनकी परीक्षाएं ले रहा हूँ। नहीं मेरे बच्चे, तुम्हारा साईं ऐसा कभी नहीं करता। तुम्हारे साईं की तरफ से कभी भी कोई कष्ट या दर्द नहीं होता मेरे बच्चे, कभी नहीं होता। मैं क्यों करूँगा ऐसा, बोलो? मैं तो सिर्फ और सिर्फ तुम्हें सुखी देखना चाहता हूँ, बल्कि जो तुम्हारे अशुभ कर्म है ना, उसकी वजह से तुम्हारी ज़िंदगी में परेशानियाँ आती हैं, लेकिन उसे ही तो शांत करने, उसे ही तो ख़त्म करने मैं बैठा हूँ तेरे पास। मैं नहीं देता मेरे बच्चे। कुछ मेरे बच्चे हमेशा यही कहते हैं कि साईं आपने इतना कष्ट क्यों दिया, इतनी परेशानियाँ क्यों दी। तो मैं नहीं देता मेरे बच्चे, मैं बिल्कुल नहीं देता।
मैं तुम्हारी परेशानियों को ख़त्म करने आया हूँ, ना कि बढ़ाने मेरे बच्चे और ना देने। इस चीज़ को समझो मेरे बच्चे, समझो। जो तुम्हारे अशुभ कर्म हैं, बस वो ही आड़े आ जाते हैं। और सुनो, तुमने सूर्य देव को जल चढ़ाना शुरू किया या नहीं किया मेरे बच्चे? अगर नहीं किया है तो करना शुरू करो मेरे बच्चे। तुम जिनसे भी प्यार करते हो ना मेरे बच्चे, उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता और तुम उनकी बहुत परवाह करते हो, बहुत परवाह। उन्हें उदी जल दिया करो मेरे बच्चे, और वो उदी जल पूरा विश्वास का होना चाहिए मेरे बच्चे, प्रेम का होना चाहिए। तो देखना मेरे बच्चे, जो तुम्हारे स्वास्थ्य की बीमारी है ना, वो ख़त्म हो जाएगी। जिनसे तुम प्यार करते हो, उनकी रक्षा या उनकी परवाह तुम नहीं, मैं भी करता हूँ मेरे बच्चे। मेरे बच्चे की जो भी प्रिय चीज़ें होती है ना, वो सब तुम्हारे साईं की प्रिय बन जाती है मेरे बच्चे। और फिर मैं भी तुम्हारी तरह ही ख्याल रखता हूँ मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, जो तुम्हारे संघर्ष चल रहे हैं ना, उसे देखकर तुम्हें लगता है कि तुम्हारे साईं ने तुम्हारा हाथ छोड़ दिया है। तुम अकेले हो गए हो। नहीं मेरे बच्चे, तुम अकेले नहीं हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। बस कुछ चीज़ें मैं ऐसी कर रहा हूँ जो अभी तुम्हें पता नहीं है, लेकिन सही समय आने पर मेरी लीलाएँ तुम्हें दिख जाएँगी मेरे बच्चे। तुम अकेले नहीं हो, आज भी तुमसे कहता हूँ, तुम्हारे साथ मैं खड़ा हूँ मेरे बच्चे। तुम बिल्कुल डरो मत, बिल्कुल नहीं मेरे बच्चे, मैं हूँ ना तेरे साथ। तो अपने मन से मेरे बच्चे ये सब बातें निकाल दो मेरे बच्चे, निकाल दो। और सुनो, जिसने तुम्हारा छीना है ना, जिसने तुम्हारा हक छीना है, वो कभी भी चैन से नहीं रह पाएगा मेरे बच्चे। जब तक वो तुम्हारा हक वापस नहीं कर देता, चैन से तो तुम्हारा बाबा भी नहीं बैठेगा मेरे बच्चे। इस बात की चिंता तुम मत करना, मैं करूँगा अब। अब सारी चिंताएँ मेरी हैं तुम्हारी, चिंता मत करना। तुम्हारी सारी चिंताएँ तुम्हारे साईं ने ले ली, तुम्हारे बाबा ने ले ली मेरे बच्चे। अब तुम बेखौफ हो जाओ। अब तुम्हारी ज़िम्मेदारी, तुम्हारी चीज़ों की ज़िम्मेदारी मैंने ले ली है। अब मैं वापस लेकर आऊँगा, सब चीज़ें तुम्हें वापस मिलेंगी मेरे बच्चे। तुम बिल्कुल चिंता मत करना, मैं सारी चीज़ें, सब कुछ तुम्हारे पास लेकर आऊँगा। एक एक चीज़ मेरे बच्चे, एक एक चीज़ लेकर आऊँगा। बिल्कुल निश्चिंत रहना। अब तुमने मुझ पर छोड़ दिया है ना, तो बस मैं अपने हिसाब से सब कुछ कर दूँगा। खुश रहो। आज का मध्यान्ह साई संदेश समाप्त हुआ।